मुझे मेरी बीमारी के बारे में 2005 में पता चला. जब मुझे पता चला कि मेरी बीमारी हाईर स्टेज में है, तब मुझे हॉस्पिटल में एड्मिट किया गया, और उस वक्त मैं बेहोशी के आवस्था में था. मुझे मैं कौन सी दवाई ले रहा हूँ, यह भी पता नहीं था. ट्रिट्मेंट शुरू होने से पहले, मुझे होप मेडिसिन के बारे में पता चला. उन्होंने मुझे अलोपती के साथ ये दवाई भी लेना बताया. जब मैं हॉस्पिटल में था तब, मेरे मुझे और नाक से खून निकल रहा था. मेरा हिमोगलोबिन काउंट तब तीन से चार तक उतर गया था. सबने आशाये छोड़ दी थी, डॉक्टर सो और रिष्टे दोरों ने भी. फिर मैंने होप मेडिसिन लेना शुरू किया. कुछ ही दिनों में कुण निकलना बंद हो गया. मैं थोड़ा स्टेबल हो गया और मैंने वो मेडिसिन लेना रोजाना शुरू किया. तीन से चार महिनों में मेरे रिपोर्ट्स नॉर्मल थे. बोन मैरो रिपोर्ट्स भी एकदम सेहत मन थे. मुझे बहुत अच्छा लग रहा है कि मैं इस बिमारी से मुक्त हो गया हूँ.